Bigg Boss के घर में पहला एलिमिनेशन हो चुका है। जी हाँ, किसी एक को सलमान खान ने बाहर निकाल दिया है कल रात ही। किसको बाहर निकाला है, अपडेट पूरी निकल के हमारे पास सामने आ चुकी है। देखो गाइस, इस बार क्या था कि 10 लोग नॉमिनेटेड थे। मैं आपको लगातार वोटिंग ट्रेंड बता रहा था, जो खतरे की घंटी बज रही थी वो बज रही थी मुस्कान, हेमा और बग्गा पे, क्योंकि इनको सबसे कम वोट मिल रहे थे, ये बॉटम थ्री में आ रहे थे। अगर मैं एक बार फिर से आपको वोटिंग ट्रेंड बताऊँ तो नंबर वन पे रजत दलाल आ रहे थे, जिसको सबसे ज्यादा वोट मिल रहे थे। अविनाश नंबर टू पे आ रहे थे, चाहत नंबर थ्री पे आ रही थी, करणवीर मेहरा नंबर चार पे आ रहे थे, श्रुति का नंबर पांच पे थी, एलिस नंबर छह पे थी, सात पे शिल्पा थी, आठ पे मुस्कान, नौ पे हेमा, दस पे बग्गा थे। बग्गा बाद में नीचे आ गए थे, हेमा ऊपर चली गई थी। लेकिन जिस तरह से रात हेमा आ, मतलब दो हफ्ते तक तो, तो वो चुप रही, शांत रही, लेकिन एकदम से रात को भाई साहब जिस तरह से मतलब कि भूत खेलते हैं ना, भूत है ना, जिस तरह से भैया कोई आत्मा आ गई हो, वो ऐसे वो करते हुए नजर आ रही थी, एकदम से चीखती चिल्लाती हुई। भाई ये अगर चार पांच दिन पहले करती ना तो बच जाती। जी हाँ, हेमा शर्मा Bigg Boss के घर से अविक्ट हो चुकी है। जो पहला Eviction रहा है Bigg Boss 18 का, वो रहा है हेमा शर्मा का। मेकर्स जान गए थे कि भैया ये लड़की कुछ नहीं करने वाली, इसकी नॉनसेंस बातें। रात वो बोल रही थी कि भैया मैं नाची, उसके बाद ही मुझे ये सब दिया गया है, मुझे नचवाया है, नचनिया बनाया है। तो भैया मेकर्स को पता है कि ये फालतू की बातें कर रही है, जानबूझ के नॉमिनेटेड है इसलिए। लेकिन क्लियरली यहाँ पर अब उसको एलिमिनेट कर दिया गया है। जो बड़ी अपडेट है वो ये है कि हेमा शर्मा Bigg Boss 18 के घर से आउट हो चुकी है। मुस्कान का पहले से मैं आपको बता रहा था कि मुस्कान इस बार सेफ हो जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी हेमा और बग्गा पड़े हैं, पहले इनका एलिमिनेशन होगा, उसके बाद हो सकता है कि मुस्कान को निकाला जाए, क्योंकि मुस्कान कुछ नहीं कर रही है, लेकिन वोट अच्छे खासे मिल रहे हैं। टीवी एक्ट्रेस है, टीवी सेलिब्रिटी है, टीवी का चेहरा है, इसलिए उसको बचा के रखा जाएगा अभी एक दो हफ्ते और, उसके बाद उसका एलिमिनेशन हो सकता है। लेकिन फिलहाल के लिए हेमा शर्मा Bigg Boss 18 के घर को टाटा बाय बाय कर चुकी है, और करना भी चाहिए क्योंकि कुछ नहीं कर रही थी और रात फालतू की बातें वो कर रही थी। वैसे अभी कुछ उन बातों का तुक नहीं था, लेकिन उसने कर दी कि भैया सेफ हो जाऊं, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। दो हफ्ते पहले बोलती तो शायद बच जाती। क्या बोलेंगे लिख डालिए कमेंट बॉक्स में। और गाइस के साथ मैं आपको बताऊं तो इंस्टा पर हमने सबसे पहले अपडेट दे दी थी, तो जाकर मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर ले और इसके साथ साथ सब्सक्राइब कर ले कि भैया आगे की अपडेट आपको मिलती रहे। थोड़ी देर में हम सलमान खान ने किस किस की क्लास लगाई है सारी अपडेट लेके आ रहे हैं।